मकर संक्रांती के तिवहार को देश के अलग-जग हिस्सों में अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है इस तिवहार को कहीं पर उत्रायन कहीं पोंगल तो कहीं खिचडी नाम दिया गया है हिंदू धर्ब में मकर संक्रांति को बेहत खास माना गया है इस दिन सूरे उतरायण होता है परंपराओं के मुताबिक इस दिन सूरे मकर राशी में प्रवेश करता है और इसी के साथ एक महिने का खरमाज खत्म होकर सभी शिब काम फिर से शिरू हो जाते हैं इस दिन गंगासनान और दानपुर्णे जैसे कारियों का विशेश महत्व माना जाता है मकर संक्रांती के तिवहार को वैसे तो हर साल 14 जनवरी को मनाया जाता है लेकिन इस साल ये तिवहार 15 जनवरी को मनाया जा रहा है दरसल मकर संक्रांती की शिर्वार 14 जन्वरी को रात 8 बचकर 43 मिनट पर होगी और इसका समापन अगले दिन शाम 5 बचकर 40 मिनट पर होगा इसलिए उद्यातिती के मुताबिक मकर संक्रांती 15 जन्वरी को ही मनाई जाएगी मकर संक्रांती का पुर्णे काल मुहरत 15 जन्वरी को सुभ़ 6 बचकर 47 मिनट पर शिरू होगा और वही महा पुर्णे काल सुभ़ 7 बचकर 15 मिनट से सुभ़ 9 बचकर 6 मिनट तक रहेगा मानेता है कि पुर्णेकाल और महापुर्णेकाल में इसना अंदान करना शुब होता है